नमस्कार, देसे टीप सिंधी के एक नए और फ्रेस एपिसोड में आप सब लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज में आपके समने कैसी जड़ी बुटी लेकाय हूँ जो कि आपको अगर डायबेटी से सुगर की वीमारी है तो दोस्तों चन्द दिनों में ही ठ दिस्प्रिक्षिन में दे रहा हुँ आप वहां से भी पर्चेस कर सकते हैं अगर आप बाजर में जाते हैं तो आपको किसी किरय की दुकन पर भी मिल जाएगी दोस्तों यह इतनी कारगार ओस होधी है को कहीं सालों पहले भी यूज होती आई है और अब भी यूज करते हैं कई लोग तो इसका हर रोज भी यूज कर सकते हैं और इससे डायबिटिस दोस्तों बहुत ज्यादा कंट्रोल में आ सकती है चाहें आपको हाई हो या लो हो तो मियाज आपको बताऊंगा के इसका यूज किस तरह से करना है दोस्तों इस चीज़ का नाम है पनीर के फूल आपक बहुत ज्यादा हाई नहीं है दोस्तों तो आपको पांच से छे फूली इस तरह के लेके आप एक ग्लास पानी में एट कर दीजिए और पूरी राद बर इसको यूँ ही छोड़ दे आप जब सुबा उठेंगे तो आपको इसको चान कर लेना है तो दोस्तों मैं यहां पहल कि इस तरह के छान लेने के बाद आप इसको अच्छे से चूर कर दीजिए दोस्तों इसको चूर करने का कारण यहां कि इसके जो तत्वा होते हो अच्छी तरह से पानी में घुल मिल जाए और आप इसका यूज फीर कर सके बेतर दोस्तों आपको इसका स्वात पसंद ना है मगर आप इसका रिजल देखेंगे तो आपको इसका स्वात खुद माखुद पसंद आ जाएगा आप इसको सुबह में लेना है आप जब लांज कर ले तब आदे घंटे बाद आप इसका यूस डेली करना है लगबग 25 से 30 दिनों तक आपकी डायबीटिस दोस्तों बहुत कंट्रोल में आ जाएगी अगर हाई डायबीटिस की आप प्रोब्लम है सुगर की प्रोब्लम है तो आप दस इस प्रकार के फूल भी ले सकते हैं और इस प्रयोक के साथ-साथ अगर आप कोई सुगर के लिए अंग्रेजी दवा का यूज़ करते हैं तो वह भी आप इसके साथ-साथ कर सकते हैं आपको लगबक 10 दिनों में अपनी डायबीटिस को एक बार जरूर से चेक कर लेना है सुगर को जरूर से आप चेक कर लीजिए ताकि आपको भी पता चले कि आपकी सुगर पर किस तरह का आपका कंट् आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए तो दोस्तो आपने देख लिया कि मैंने कितनी मात्रा में यहां यूज किया था आपको बहुत ज़्यदा हाई है तो आपको इस प्रकार के दस फुल लेने मैं आपको एक बार फिर बता दू अगर बहुत ज़्यदा हाई न नुसके के साथ तब तक के लिए दोस्तो आप लोग स्वस्त रहिए और मस रहिए